दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं एक comparison between Nokia smart TV और Realme का स्मार्ट टीवी। दोनों ही टीवी बहुत शानदार हैं और ये कंपैरिजन बहुत टफ था क्योंकि दोनों ही ना बिल्कुल एकदम से टाई सा हो गया है हर चीज़ में, तो बिल्कुल टाई सा ही है। एट the and में मैं बोलूँगा कि टाई है, लेकिन वो स्पॉइलर अलर्ट हो जाएगा, आपको रिव्यू देखना पड़ेगा पूरा। और दोस्तों इस वीडियो में जो भी टीवी दर्शाई गई हैं, जैसे बोलते हैं ना डिस्क्लेमर टाइप, कोई भी टीवी खरीदनी है, यहाँ पे एक एरो आता है, उस एरो पर क्लिक करके आप डिस्क्रिप्शन में जाके खरीद सकते हैं अपने मन से, जो भी आपको टीवी पसंद आ जाए। और दोस्तों check out the go warranty also, because in TV पे एक एक साल की आपको वारंटी मिलेगी, बट अगर if you want extra some additional warranty so you can check out the go warranty also. आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा दोस्तों, आप चार साल तक एडिशनल बढ़ा सकते हैं वारंटी को, जो कि बहुत सही है। दोस्तों टीवी बहुत ही शानदार है दोनों, मैंने आपको बता दिया है दोनों में से जो भी टीवी खरीदनी है आप डिस्क्रिप्शन में देख सकते हैं। हम थोड़ा अपना कंपैरिजन ना थोड़ा अलग तरीके से करते हैं। इसमें मैं आपको बताता हूँ Boot Comparison क्या है, कौन सी टीवी पहले बूट होती है, वीडियो क्वालिटी क्या है, ऑडियो क्वालिटी क्या है और रिमोट क्वालिटी कैसी है, Ports किसमें क्या है, किसका रिमोट बेहतर है, किसमें बटन है, सब बताऊंगा, डिटेल में बताऊंगा। आप बस ये वीडियो देखो। My name is Uday Sharma, you are watching Udrawat. Let's start. दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं बूट की, कि कौन सी टीवी पहले बूट होती है। दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं Realme Smart TV और Nokia Smart TV का एक Boot Comparison. जिस Boot Comparison में मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी टीवी पहले बूट होती है। दोनों ही टीवियों को मैंने स्विच से ऑफ किया था, मैं दोनों ही टीवियों को रिमोट से दबाऊंगा और देखते हैं कि कौन सी टीवी पहले बूट होती है। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं दोनों ही टीवियों ने सिग्नल ले लिया है अपना अपना। यहाँ पे Nokia लिखा गया है, यहाँ पर Realme TV लिखा गया है। Realme TV का एक साउंड आता है जब वो स्टार्ट होती है तो वो हमारा साउंड आ रहा है। Let's see, देखते हैं दोस्तों कि कौन सी टीवी पहले बूट होती है। यहाँ पे दोनों ही टीवी एंड्रॉइड नाइन पे काम करती हैं, दोनों ही टीवी काफ़ी फ्लूइड हैं, काफ़ी फ्लूइड है, लेकिन ऐसा नहीं है कि पूरी तरह से फ्लूइड है Motorola की तरह, थोड़ा थोड़ा लैग दोनों में ही मिलता है। वैसे Realme में थोड़ा ज़्यादा लैग मिलता है, लेकिन मैं ये आपको User Interface में बताऊंगा, तो प्लीज़ उसको देखना कंपेरिजन को। फिलहाल इसमें बात करें तो दोनों में ही गूगल लिखा आ गया है। पिक्चर क्वालिटी यहाँ पर देखने में बिल्कुल सही लग रही है, दोनों में बराबर लग रही है। मेरे हिसाब से बड़ा तगड़ा कंपैरिजन होने वाला है इन दोनों में, क्योंकि यहाँ पे ये MI से हारी थी, ये भी MI से हारी थी, और ये Oneplus से जीती थी, ये Oneplus से जीती थी, और ये Toshiba से हारी थी, ये भी Toshiba से हारी थी। तो थोड़ा मामला गड़बड़ है। दोनों ही टीवी बिल्कुल सेम टाइम पे स्टार्ट हुई हैं दोस्तों। वहाँ पे मैं होम बटन दबाना भूल गया तो स्कैन चैनल्स पर चला गया है। मेरे हिसाब से एक दो सेकंड का ही फ़र्क है। यहाँ पे दोनों ही टीवी बिल्कुल सेम टाइम पे स्टार्ट होती हैं। तो दोस्तों कलर्स भी यहाँ पे बिल्कुल सेम लग रहे हैं अगर आप मुझसे पूछेंगे तो। ब्राइटनेस थोड़ी सी Realme की ज़्यादा है, लेकिन वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो सब हम कंट्रोल कर सकते हैं। दोनों ही टीवी में स्क्रॉलिंग अच्छी है, दोनों टीवी बराबर टाइम पे बूट होती हैं। एक बार हम रिमोट से बंद करके और देख लेते हैं कौन सी टीवी पहले बंद होती है। तो दोस्तों मैंने दोनों को दबाया, दोनों बंद हो गई हैं। दोनों का रिमोट फिर से दबाया, यहाँ पे Nokia पहले से स्टार्ट हो, पहले स्टार्ट हो गई है। और जो हमारी Realme वो थोड़ा सा पीछे है एक दो सेकंड, लेकिन इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता यार। रिमोट से आप ऑफ करोगे तो एक आध सेकंड में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। क्लियर विनर तो मैं यहाँ कुछ कह नहीं सकता, तो दोनों में टाई है। गन पॉइंट पे पूछोगे तब भी यहाँ पे बिल्कुल टाई है, एक आध सेकंड का फ़र्क है, तो मैं इसको नेगलेक्ट कर रहा हूँ यहाँ पे। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा यहाँ पे बूट मैं तो वैसे तो सेम ही है, टाई ही डिक्लेयर कर रहा हूँ क्योंकि ये इसमें अभी थोड़ा अपडेट का भी सीन है ना, तो कोई अपडेट हुआ है तो इस चक्कर में थोड़ा लेट हो गया था। वैसे सेम है, मैं काफ़ी बार चेक कर चुका हूँ, ये सिर्फ एक बार नहीं होता, बिल्कुल सेम है, डिट्टो। तो बूट में दोनों का कोई विनर नहीं है। नेक्स्ट हम बात करते हैं audio quality and video quality की। दोस्तों ये है एक audio and video comparison between Nokia and Realme smart TV. दोनों ही 32 inch के वर्जन है, दोनों ही दोस्तों आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर भी, दोनों में बिल्कुल सेम है, सब कुछ सेम है, डिटेलिंग सेम है, सब कुछ सेम है। कलर्स का थोड़ा सा मामला लग रहा है यहाँ पर Realme में थोड़े से अच्छे कलर्स दिख रहे हैं मेरे को। इस ऐड को एक बार स्किप कर देते हैं। Realme में थोड़े से अच्छे कलर्स हैं, ब्लू थोड़ा सा मेरे को अच्छा दिख रहा है, ब्राइटनेस भी अच्छी है। यहाँ पर Nokia थोड़ा सा पीछे रह जा रहा है कलर्स में, बाकी यहाँ पर डिटेलिंग में शेडोज में कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ी सी शेडोज मैं कहूँगा कि हाँ Realme बेटर है। तो ओवरऑल पूछोगे तो पिक्चर क्वालिटी Realme की बेटर है, बट वैसे डिटेलिंग और शार्पनेस और जो भी है वो सब पिक्चर क्वालिटी ओवरऑल वो Nokia में भी अच्छी है, बुरी नहीं है, लेकिन Realme से थोड़ा पीछे है क्योंकि मामला यहाँ पे वैसे तो टाई है, बट कलर्स कलर्स के मामले में Realme को एज दे रहा हूँ यहाँ पे। और आप एक और चीज़ देखोगे कि यहाँ पे जो ब्लैक लेवल्स हैं वो थोड़े से बेटर दिख रहे हैं, जो कि शेडो से बहुत सही रहता है। यहाँ पर थोड़ा सा आप देखेंगे तो मेरी ब्लैक शर्ट भी थोड़ी सी लाइक उजाले वाली दिख रही है, तो मैं कहूँगा कि यहाँ पे Realme क्लियर विनर है। ऑडियो की बात करने की ज़रूरत तो नहीं है वैसे तो, अगर हम ऑन पेपर बात करें तो यहाँ पर 24 वॉट के हैं Realme में और Nokia में 40 वॉट के 40 वॉट के स्पीकर हैं। साउंड बार लगा है ऑनक्यो का, एक बार आवाज़ बढ़ाते हैं दोस्तों।
बात करें, यहाँ लिखा हुआ है
मैंने फुल करी भी नहीं थी,
के साथ भी टू स्टार की रेटिंग दे रहे हैं, बहुत बढ़िया।
फुल करने की जरूरत ही नहीं पड़ी यार। यहाँ पे मैं साफ साफ कह रहा हूँ Nokia जीतेगा। दोस्तों यहाँ पे अब एक बार हम Realme की आवाज़ बढ़ाते हैं और देखते हैं कि इसकी आवाज़ कैसी है।
एक कंपैरिजन, इस कंपैरिजन में मैं आपको बताऊंगा कि किसकी वीडियो क्वालिटी बेहतर है।
देखो मैंने उसकी 100 नहीं करी थी, इसकी 100 थी, तो थोड़ा सा अगर आप कहोगे कि इसकी आवाज़ ज़्यादा लग रही है तो ऐसा है क्योंकि इसकी 100 नहीं करी थी, 70 पे ही थी। देखा जाए तो क्लियरिटी यहाँ पे दोनों में ही बराबर सी सी लग रही है, बट जो डीप बेस है वो यहाँ पे Nokia का बहुत अच्छा है और क्योंकि साउंड बार की वजह से जो बेस मिल रहा है वो ज़बरदस्त क्वालिटी में आ रहा है। हाइज में भी मतलब थोड़ा सा अब नहीं फट रही, पहले Nokia की आवाज़ थोड़ी फट रही थी, बट उन्होंने अपडेट के साथ इस चीज़ को फिक्स किया है। कूडोस टू Nokia कि आप आपने हमारे टीवी बेचने के बाद भी मतलब उसमें बग फिक्स कर रहे हैं। नेटफ्लिक्स में ऑडियो सिंक का इशू था, वो भी अब इन्होंने ठीक कर दिया है। तो यहाँ पे अब ऑडियो क्वालिटी में साफ साफ Nokia विनर है। अगर मिक्स पूछोगे ना तो भाई इसको अगर मैं 10 पॉइंट दे रहा हूँ वीडियो में और इसको 9 दे रहा हूँ, और ऑडियो में इसको 10 दे रहा हूँ तो इसको 9 दे रहा हूँ, तो 19 19 पॉइंट पे हो गया है tie. Audio and video quality में हुआ है टाई दोनों में। यहाँ पे मैं एक को किसी को भी चूज़ नहीं कर सकता। गन पॉइंट पे भी अगर मिक्स करके पूछोगे तो मैं नहीं बता पाऊंगा। वीडियो क्वालिटी में Realme अच्छा है, ऑडियो क्वालिटी में Nokia अच्छा है। मिक्स करोगे तो दोनों बराबर है, कोई अंतर नहीं है।
दोस्तों जैसे कि आपने देखा, अगर पॉइंट्स वाइज बात करेंगे तो दोनों में बिल्कुल सेम पॉइंट है। जितने पॉइंट इसको वीडियो में मिल रहे हैं थोड़ा सा कलर के ज़्यादा, उतने ही पॉइंट इसको ऑडियो में मिल रहे हैं। दोनों के पॉइंट जोड़ोगे तो आपको बराबर ऑडियो एंड वीडियो मिक्स में मिलेगा। लेकिन अगर सिर्फ वीडियो क्वालिटी प्रेफर कर रहे हो तो मैं Realme को चूज़ करूँगा, सिर्फ ऑडियो क्वालिटी प्रेफर कर रहे हो तो मैं इसको करूँगा, क्योंकि थर्टी नाइन what का साउंड बार लगाया नीचे ऑडियो का, जो कि अनमैचेबल है। वेल मोटोज आगे है इससे, काफ़ी अच्छा है Motorola का, बट फिलहाल हम Realme की बात करें तो ये काफ़ी बहुत सही है। थर्टी नाइन what कोई दिक्कत नहीं आएगी। ट्वेंटी फोर what के स्पीकर हैं, पंद्रह वॉट का इसमें ट्विटर लगा हुआ है, और इसमें इसमें क्या है, चौबीस वॉट का स्पीकर जिसमें ट्विटर भी इंक्लूडेड है। दो ट्विटर इन्होंने लगा रखे हैं और थोड़ा कम वॉट के हिसाब से लगा रखा है। वैसे दोनों में ही ऑडियो में कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसके रिव्यू हम ऑलरेडी और बहुत सारे कर चुके हैं, आप आई कार्ड में जाके देख सकते हैं, आपको ईजिली लिंक्स मिल जाएगी। नेक्स्ट बात कम करते हैं हम User Interface की। दोस्तों ये है एक user interface comparison between Realme and Nokia smart TV, जो कि दोनों ही लैगी लैगी सी टीवी हैं। Realme ज़्यादा लैगी है यार, इसमें होम का बटन दबाते हैं तब भी मतलब हमारा अभी तक आया नहीं है होम, और यहाँ पे Nokia में आ चुका है। दोनों में ही मतलब ऐसा कोई दिक्कत ऐसे तो आएगी नहीं आपको, बस इसमें आएगी थोड़ी सी दिक्कत Realme में। क्या है, Realme में आपका जब क्रोमकास्ट करेंगे तो दस में से पाँच बार कास्ट होगा। हमारे रिव्यू में भी अटक गया था लाइव जब शूट कर रहे थे तब, तो थोड़ा सा आप इसमें देखें कि थोड़ा सा प्रॉब्लम आएगी यहाँ पे, लेकिन Nokia में ऐसी कोई दिक्कत नहीं आएगी। इनका जो फास्ट कास्ट है वो बहुत सही है। Realme में यहाँ पे हमारा असिस्टेंट भी अच्छे से काम नहीं करता। वैसे तो दोनों में ही एंड्रॉइड नाइन है, कोई भी आप ऐप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन अगर आप User Interface के लिए खरीदना चाह रहे हैं तो मैं आपको Realme नहीं सजेस्ट कर सकता, because इस इनका User Interface इतना अच्छा नहीं है, थोड़ा सा लैगी है और मेरी पसंद से बाहर है, और ऐसा कोई अलग से फीचर भी नहीं है। यहाँ पे आपको फास्ट कास्ट मिलता है, इनके साउंड बार को आप as a Bluetooth speaker use कर सकते हैं, सारे ऐप्स मिल जाते हैं आपको, और बहुत सारी और भी सेटिंग्स मिल जाती हैं। तो यहाँ पे क्लियर विनर है User Interface के मामले में Nokia का स्मार्ट टीवी। दोस्तों जैसे कि आपने देखा दोनों ही टीवी एंड्रॉइड नाइन पर काम करती हैं, किसी भी किस्म की कोई समस्या नहीं है। इसमें थोड़ी सी थोड़ा सा लैग वैग मिलता है, इसमें भी मिलता है, लेकिन इसका लैग मैं थोड़ा सा मतलब नज़रअंदाज कर रहा हूँ because नई टीवी है यार, थोड़ा सा तो टाइम दो, अपडेट्स वगैरह के साथ फिक्स हो जाएगा। लेकिन इसका छः महीने हो गए यार, अभी भी उनका क्रोमकास्ट दस में से पाँच बार चलता है, इनका असिस्टेंट दस में से पाँच बार चलता है, and it's just not so great experience with the user interface of this Realme TV, that's why I am saying. लेकिन फिर भी ऑन द स्पॉट बात कर रहे हैं ना हम तो, तो दोनों का बिल्कुल सेम सा एक्सपीरियंस है, लैगी लैगी सा, बट इनके पास फास्ट कास्ट है तो मैं User Interface में बस सिर्फ फास्ट कास्ट और इनके नंबर बटन वाले सीन की वजह से मैं इसको जिता रहा हूँ। थोड़ा सा बेटर है, आपको लोकल फाइल्स कास्ट करने में दिक्कत नहीं आएगी, ऑफलाइन ऑफलाइन मोड में भी आप कास्ट कर सकते हैं। बाकी बाकी तो मैंने आपको बता ही दिया, एक स्टार की रेटिंग इधर है, इधर स्टार रेटिंग पीछे दी गई थी, तीन स्टार की थी शायद। अच्छी रेटिंग ये मतलब काफ़ी कंज्यूम नहीं करता है क्योंकि इसके थर्टी नाइन का वॉट का ये साउंड बार है ना, ये काफ़ी कंज्यूम कर जा रहा है।
नेक्स्ट बात करते हैं हम रिमोट की। दोस्तों ये है एक remote comparison between Realme and Nokia. दोनों का ही रिमोट काफ़ी सिमिलर है। नेटफ्लिक्स, यूट्यूब, प्राइम वीडियो का बटन मिल जाते हैं आपको Realme में, लेकिन नेटफ्लिक्स और जी फाइव का बटन नहीं मिलता है आपको Nokia में। दोनों में ही म्यूट के बटन मिल जाते हैं, बाकी सब बटन सेम ही है, ज़्यादा तो अंतर तो नहीं है, लेकिन इसमें प्राइम वीडियो का बटन मिसिंग है। और यहाँ पे आपको बटन मिलता है एक नंबर का, इसको दबाते हैं तो वहाँ पे नंबर आ जाते हैं, नंबर चैनल चैनल नंबर लगा सकते हैं। तो ये बटन आपको यहाँ पे मेरे को बहुत पसंद है। एक येलो रिंग मिलती है Realme के रिमोट में बीच में, जो कि देखने वाली बात है। लेकिन अगर मुझसे पूछोगे कि एक चूज़ करना है तो मैं यहाँ पे Nokia वाले को चूज़ करूँगा, क्योंकि मेरे को यहाँ पे मिलता है नंबर बटन। हालांकि इसमें यूट्यूब और प्राइम वीडियो के बटन मिसिंग है, लेकिन कोई बात नहीं, मेरे को नंबर बटन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम ज़्यादातर सेट टॉप बॉक्स यूज़ करते हैं तो हम चाहेंगे कि एक ही रिमोट हो हमारे पास। तो यहाँ पे क्लियर विनर है Nokia का रिमोट। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा रिमोट में यहाँ पे मैं Nokia की तरफ जा रहा हूँ क्योंकि आपको नंबर बटन एक्स्ट्रा मिलता है। माना आपका प्राइम वीडियो यूट्यूब का बटन मिसिंग है जो कि आपको Realme मिलता है। वैसे तो दोनों ही रिमोट बहुत सही है, टाई है बिल्कुल, लेकिन मतलब खींचती है ना बात नंबर बटन वाली बात मेरे को, क्योंकि you not gonna use this YouTube है नेटफ्लिक्स प्राइम वीडियो ज़्यादा मोर देन वो आप सेट टॉप बॉक्स देखने वाले हो। सेट टॉप बॉक्स लगा के आपने टीवी के चैनल्स देखने हैं क्योंकि टीवी है, हाँ ओ टी टी कंटेंट के लिए ही ले रहे हैं, तो भाई Realme का रिमोट बेटर है क्योंकि आपको प्राइम वीडियो यूट्यूब का बटन मिल जाते हैं एक्स्ट्रा। तो दोस्तों अब ये थी बात। अब एक बार Ports की बात कर लेते हैं। तो दोनों में ही दो तीन एच डी एम आई और दो तीन यू एस बी जो नॉर्मल मिलता है सब मिल जाएगा। Three point five M to R C A की केबल इसमें साथ आती है, तो ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं है, आप कन्वर्ट करके लगा सकते हैं अगर आपके पास स्टैंडर्ड डेफिनेशन का सेट टॉप बॉक्स है तो। बाकी इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं, इसमें तो सीधे सीधे आर सी ए के पोर्ट दिए हुए हैं। इसका जो 43 Inch वाला वर्जन है उसमें आपको three point five to R C A cable लगानी पड़ेगी, याद रखना दोस्तों, भूल मत जाना। बाकी दोनों ही टीवी बहुत शानदार हैं, किसी भी किस्म की कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको। दोनों में से कोई भी टीवी खरीदनी है तो यहाँ पे एक एरो आता है, आप जाके खरीद सकते हैं। And check out the go warranty also, आप एडिशनल Warranty खरीद सकते हैं, पाँच साल तक आपको मिल जाएगा। This is not a sponsor video, it's just के बहुत से लोग मुझे पूछते हैं कि आफ्टर सेल सर्विस कैसी है, तो बस मैं बताना चाहता था कि जस्ट गो Warranty अच्छी है, मैं काफ़ी यूज़ कर चुका हूँ उसको, और मैं अपने इलेक्ट्रॉनिक स्मार्ट प्रोडक्ट्स जो भी होते हैं उनके लिए मैं Warranty खरीदता हूँ। दोस्तों फाइनल थॉट यही रहेगा कि अगर आपके पास तेरह हज़ार रुपये हैं, आपको टीवी खरीदनी है, मार्केट में निकले हैं, तो मैं कहूँगा कि Nokia ले लीजिए, और क्योंकि बारह में तो पड़ जाएगी, हज़ार पर हज़ार रुपये का डिस्काउंट तो मैं हमेशा लेके चलता हूँ, तो ये बारह में पड़ जाएगी। ये टीवी अभी तेरह हज़ार में वर्थ नहीं है, बिकॉज ये सेल में ना साढ़े नौ हज़ार की बिक रही थी उस टाइम पे, इससे बेहतर टीवी थी नहीं मार्केट में। लेकिन अभी दोबारा सेल आ रही है ट्वेंटी नाइन को, अगर आप ट्वेंटी नाइन के बाद इस वीडियो को देख रहे हैं तो भाई ले लो ये टीवी, साढ़े नौ में अगर बिक रही है, दस में भी, ग्यारह तक में भी भाई इससे बेस्ट टीवी नहीं है, अगर ये आपको ग्यारह की पड़ जाती है तो। तो प्लीज़ देख लेना। तो थैंक यू वॉचिंग गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो hit like, get subscribe and check out other videos also. Thank you very much.